कभी सोलह करोड़ में बिकने वाले युवी की खत्म हुई बादशाहत, दो करोड़ के फेर में फंसे हैं ये दिग्गज। क्रिकेट का फटाफट फॉर्मेट आईपीएल भारत समेत दुनिया भर के खिलाड़ियों के लिए एक शानदार मंच रहा है। भारत के युवा क्रिकेटर्स के लिए तो ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट किसी Sanjeevani से कम नहीं, क्योंकि कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके लिए आईपीएल ने ही राष्ट्रीय टीम के दरवाजे खोले हैं। लेकिन इस बार आईपीएल ग्यारह की नीलामी में कई दिग्गजों की चमक फीकी पड़ी। वो भी भारतीय खिलाड़ी जो कभी आईपीएल के स्टार हुआ करते थे, उन्हें इस बार की नीलामी में काफी कम कीमत पर खरीदा गया, फिर चाहे वो Yuvraj सिंह हो या फिर गौतम Gambhir. इस बार तो हरभजन सिंह पर भी सस्ता दाव लगाया गया। इसके अलावा विदेशी खिलाड़ी हाशिम अमला और तूफानी बल्लेबाज क्रिस गेल को तो खरीदा ही नहीं गया। खत्म हुई Yuvraj की बादशाहत। आईपीएल ग्यारह की नीलामी में Yuvraj सिंह को किंग्स इलेवन पंजाब ने महज दो करोड़ रुपए में खरीदा, जबकि पिछले कई सीजन तक वह इस टीम के कप्तान भी रह चुके हैं। टीम इंडिया में वापसी के लिए जद्दोजहद कर रहे Yuvraj के लिए आईपीएल में कम कीमत लगना चिंता की वजह बन सकता है। दो हज़ार सोलह की चैंपियन हैदराबाद की टीम से Yuvraj को सात करोड़ रुपए में खरीदा गया था। गौतम की भी घर वापसी। कोलकाता नाइट राइडर ने छत्तीस साल के गौतम Gambhir को इस बार बाहर का रास्ता दिखा दिया है। मुंबई इंडियंस की कप्तानी कर चुके हरभजन को इस बार चेन्नई की टीम ने दो करोड़ रुपए में खरीदा। ढेर हुआ गेल का तूफान। अपनी धुआंधार बल्लेबाजी से एक ओवर में मैच का रुख पलटने वाले क्रिस गेल को अभी तक किसी ने नहीं खरीदा है। HCN की रिपोर्ट।